इसमें ये जो आपने बात की है ना मुआश, मैं उस पर फिर दोबारा आता हूँ, Populism के साथ उसे अटैच करता हूँ। देखिए, मैं एक टीवी चैनल पे बैठा हूँ, मैंने उस टीवी चैनल के मालिक के, सेठ के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, या फिर मैंने वहाँ पे नहीं बैठना।
हम्म।
या फिर हो सकता है मुझे उस टीवी चैनल के ऊपर किसी ने बिठाया हो, किसी ने कॉल मिलाई हो सीईओ को कि इसका शो होगा, और वो कॉल इतनी तगड़ी हो कि सीईओ को लाले पड़ गए हो कि आज ऑन एयर करना है या कल ऑन एयर करना है। अब सोशल मीडिया पे क्या हुआ, सोशल मीडिया पे मेरा जो सेठ है ना वो बन गई अवाम, क्योंकि कोई भी इदारा, कोई भी अफसर किसी बंदे के घर में जाके गन पॉइंट पे नहीं कह सकता कि मखदूम साहब को देखना छोड़ दो।
हम्म। <laughs> हम्म।
तो उस एंकर की भी मजबूरी थी।
हम्म।
अब मजबूरी है, सोशल मीडिया ने जर्नलिस्ट को एम्पावर भी किया है, लेकिन उससे भी ज्यादा एम्पावर कर दिया अवाम को, क्योंकि कोई भी अपने सेठ को नाराज करने का सोच ही नहीं सकता।
हम्म।
अब इसे Populism कहा जाए। मैं अगले दिन एक बड़े अहम तरीन शख्स हैं, जो कि कुछ लोग हैं जो खुद साख्ता हमारे इदारों के तर्जुमान हैं, तो वो उनके साथ बैठा, तो वो भी उन्होंने मुझे ये बात कही, चार पांच लोगों में, उन्होंने कहा देखें मसला तो मखदूम साहब डॉलर्स का ही है ना, ये जो आप खान खान कर रहे हैं।
ठीक। हम्म। हम्म।
मैंने कहा देखिए मसला डॉलर्स का नहीं है, मसला ये है कि आप निकल आए बाहर बाजार में मेरे साथ, उसी फ्रीडम के साथ जिसके साथ मैं फिर रहा हूँ। शायद उसका भी मसला हो, वो भी एक बहुत बड़ा मसला है, आप नहीं निकल सकते होंगे शायद उस तरह से जिस तरह से हम निकल सकते हैं। लेकिन मैं इसमें एक चीज़ है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को भी समझने की ज़रूरत है कि तनकीद का मार्जिन ज़रूर देना चाहिए।
सही,
आप बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम अगर चले जाएं, और सहाफ़त में भी क्योंकि इस वक्त साइड्स हैं, पाकिस्तान तो अभी इवॉल्व कर रहा है, हमने इसे पहले डेमोक्रेसी बनाना है, उसके बाद फिर हम वो डेमोक्रेटिक सोसाइटी वाले जर्नलिस्टिक नॉर्म्स को अप्लाई करेंगे।
हम्म। हम्म। ठीक है।
क्योंकि देखें आपके ऊपर एक चीज़ अप्लाई नहीं हो रही, जैसे आपके ऊपर एक चीज़ वाजिब ही नहीं हुई तो आप कहेंगे तुमने ज़कात नहीं दी, आप कहेंगे पहले आप ये तो देखो कि उस पर वो वाजिब है भी कि नहीं।
हम्म। हम्म।
तो हमारे लिए ये बहुत से प्रॉब्लम्स हैं पाकिस्तान में जर्नलिज्म करने के हवाले से। ज़ाहिर बात है कुछ प्रेशर है, वही मैंने जो बात इब्तदा में की कि मेरे तक कोई बात नहीं पहुंची, but I was offered, I was offered from a mainstream channel, मैं जहां से प्रोग्राम कर रहा था आखिरी, तो वो लेकिन प्रेशर मेरे तक नहीं पहुंचा, वो शायद चैनल तक पहुंचा, और मैंने चैनल वालों ने जब मुझे ये बताया तो मैंने उन्हें फिर एक ही साहिर लुधियानवी का शेर सुना दिया आखिरी, और उसके बाद दो तीन महीने की तनख्वाह थी, मैं वो भी भूल गया।
hmm.
मैंने कहा क्या उसमें मीडिया से क्या मिलनी है आपको वापस। वो मामला यह है कि एक पिंडी के सहाफ़ी हैं, जी टीवी के रिपोर्टर हैं, जिनसे अब जी टीवी ने इजहार लाताल्लुक़ी कर लिया, उनका नाम मेरे जहन से निकल गया, लेकिन मैं देख के बता दूंगा। तो जी टीवी के पिंडी के वो रिपोर्टर हैं, उन्होंने एप्लीकेशन दी है कमिश्नर को, पिंडी डिवीजन को, कमिश्नर पिंडी डिवीजन ने उनकी एप्लीकेशन पहुंचा दी होम डिपार्टमेंट पंजाब को।
सही। ठीक। ठीक है।
होम डिपार्टमेंट पंजाब के सेक्रेटरी उससे हिल के रह गए और उन्होंने बाद में वो ब्रीफिंग दे दी पंजाब की कैबिनेट को और पंजाब की कैबिनेट ने कहा यह तो बहुत सीरियस मामला है।
सही।
मामला यह है कि वो रिपोर्टर साहब ने जो खान साहब की अडियाला जेल में गुफ्तगू सुनी अपने कानों से, अपने गुनाहगार कानों से, तो उसके बाद उन्होंने जो अब दफात इमरान खान साहब पे लगानी है जो पंजाब की कैबिनेट अप्रूवल दे चुकी है, वो है एक मुल्क में जंग नाफिज करना, दूसरा है मुल्क को दो लख्त करने की कोशिश करना एक और सकूत ढाका की तर्ज पर, तीसरा पाकिस्तान की अफवाज के अंदर बगावत पैदा करना रैंक्स एंड फाइल्स में, जो कि बड़ी एक मैं समझता हूँ सेंसिटिव चीज़ है, उस तरफ तो जिक्र भी नहीं उसका करना चाहिए।
हम्म।
और चौथा ये है कि मुल्क के अंदर खाना जंगी। अब ये चार दफात अगर आप देखें तो ये बड़ी ख़तरनाक तरीन दफात है। और इस वक्त इमरान खान साहब के बाकी सारे मुकदमात जो हैं वो ऑलमोस्ट आखिरी सांसें, एक इद्दत ही रह गया पीछे, वो भी कितना अरसा टिक जाएगा। मेरा पहला जो असूल है, आ, मैं जिस एक प्रिंसिपल के ऊपर यकीन रखता हूँ, मैं आपको बताऊँ कि I was a news presenter in Hum News उस टाइम पे, और उस टाइम पे मंजूर पश्तीन का इशू बहुत ज़्यादा वायरल था। तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उस वक्त के D G I S P R general Asif Ghafoor साहब जो हैं, उन्होंने हामिद मीर साहब के सवाल के ऊपर ये जवाब दिया कि नहीं, आपको मंजूर का इंटरव्यू नहीं करना चाहिए, आप ऐसे बंदे का इंटरव्यू करेंगे जो कहता है ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है। मैं मंजूर पश्तीन का सबसे बड़ा मुखालिफ, वो how dare you आप सबको दहशत गर्द कह दो ना, आपके इख्तलाफात कुछ लोगों से हो सकते हैं, वो भी नफ़रत नहीं, इख्तलाफ। तो मैंने मंजूर पश्तीन का सबसे बड़ा मुखालिफ होते हुए मंजूर पश्तीन का उस टाइम पे इंटरव्यू कर दिया, जिसके बाद काफ़ी कंट्रोवर्सी बनी, कुछ मसाइल भी हुए जो कि होते हैं, सहाफ़ियों को आते हैं। मैंने अपने डिजिटल मीडिया के लिए किया, ऑब्वियसली कोई news channel D G I S P R कहें और कोई न्यूज़ चैनल वो काम कर जाए। तो मैंने उस इंटरव्यू के शुरू में एक बात कही मंजूर को, मैंने कहा मंजूर मैं आपके सबसे बड़े मुखालिफीन में आता हूँ, but I do not agree with what you say, but I defend to death your right to say it. ये तो हमारे मुल्क में पहला असूल होना चाहिए कि मुझे इख्तलाफ राय है, मुझे हसन अयूब साहब से भी होगा, मुझे गरीदा साहिबा से भी होगा, लेकिन अगर उनके बोलने के हक पे, मैं उनसे इख्तलाफ भी करता रहूंगा और खुल के भी करूंगा, लेकिन अगर उनके बोलने के हक पे किसी ने कदगन लगाई तो ये मेरा भी वादा है कि वो बेशक हमारे खिलाफ होने वाले इकदामात पे ना बोलें, मैं उनके खिलाफ होने वाले इकदामात पे हो सकता है ना, क्योंकि हमारे मुल्क में हालात बदलते देर नहीं लगती। क्योंकि मुझसे एक बंदे ने पूछा कि इमरान खान साहब ने जो चीफ साहब हैं उनका नाम ले लिया, अब तो ख़त्म हो गई कहानी, इस पर आपका क्या तजज़िया है? मैंने कहा देखें मैं बड़ा रैशनल होकर सोचने वाला बंदा हूँ, मैं कोई इतना पुराना भी नहीं हूँ सहाफ़त में, मैंने तो वही देखना ना जितनी मैंने हिस्ट्री विटनेस की है, और मैंने कुछ छः सात साल की history as a journalist witness की होगी। इससे पहले किसी सियासतदान ने अगर किसी तकरीर में सर्विंग चीफ का नाम लिया था तो वो नवाज शरीफ साहब थे।
जब उन्होंने गुजरांवाला जलसे में जनरल बाजवा और जनरल फैज़ को मुल्क की तबाही का ज़िम्मेदार करार दे दिया था।
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल। हाँ, हाँ।
तो उसके बाद क्या हुआ? उन पे पाबंदी लगी टीवी पे, थोड़ी सी सख्ती हुई, लेकिन बाद में हमने ये भी देखा, चश्मे फलक ने भी ये नज़ारा देखा। तो इस मुल्क में कोई पॉसिबिलिटीज़ नहीं है। तो कल को अगर अल्लाह ना करे इन पे भी अताब आया तो हम इनके हक में बात करेंगे, इख्तलाफ हम रखेंगे क्योंकि वो भी हुस्न है। मैंने आज तक काजी साहब पे तनकीद नहीं की, मैं तो सिर्फ सीनियर जो हमारे सहाफ़ी हैं उनके अल्फाज को हमेशा रिपीट करता हूँ।
हम्म।
काजी साहब केस सुन रहे थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की अदालती कत्ल का। नदीम मलिक साहब जो हैं उन्होंने जिस दिन बल्ले का निशान छीना गया तो उस पर उन्होंने ट्वीट किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अदालती कत्ल, एक सियासी जमात का अदालती कत्ल। तो वो मैं नहीं कह रहा, न, मैं उनके कंधे पे रख के बंदूक चलाना चाह रहा हूँ, अगर सादा लफ्ज़ों में आप समझ जाएं।
हम्म।
तो नदीम मलिक साहब ने तो कहा था, लेकिन देखिए मुझे ये लगता है कि आपको बायस जो है ना, मैं ये बात बार बार जब भी जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब के रिमार्क्स अच्छे लगते हैं तो मैं ये बात याद करवाता हूँ कि जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे तो आप लोगों को भी कोई ज़्यादा पसंद नहीं थे।
सही है।
आज अगर आपने उन्हें हीरो बनाया हुआ है, आज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस अगर किसी नुक्ते के ऊपर आपके खिलाफ जाएं तो फिर आप ये मॉरल करेज पीटीआई वाले दोस्तों को रखनी पड़ेगी कि वो इनके साथ खड़े हों, क्योंकि मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू।
हम्म। हम्म।
But let me tell you very interesting thing, Rana Sanaullah साहब हैं, जब पहली शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई तो in a very candid discussion with a few journalist, जब उन जर्नलिस्ट ने पूछा कि ये जो एस्टैब्लिशमेंट को गालियां दे रहे हैं राणा साहब आप इन्हें पकड़ेंगे, तो राणा साहब के बड़े तारीख़ी अल्फाज थे, ये मैं पहली दफ़ा ऑन द रिकॉर्ड बता रहा हूँ, और ये अगर एस्टैब्लिशमेंट समझना चाहे तो वो इसमें उस, उनके लिए बहुत सी निशानियाँ हैं।
तो
राणा साहब ने कहा था कि इन्हें ही तैयार ਕੀਤੇ ਸਨ ਨਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਪਵਾਉਂਦੇ ਸੀ, हमें गालियाँ दिलवाते थे ना, एक दफ़ा इन्हें निकाल लें, फिर हम अच्छे तरीके से एक दफ़ा निकाल लें एस्टैब्लिशमेंट को, फिर हम इन्हें पकड़ेंगे।
हम्म, तो आज हम्म।
जब हम पकड़ेंगे तो ऐसे पकड़ेंगे कि और ये फिर एस्टैब्लिशमेंट को ही निकालेंगे, हमें भूल जाएंगे। मेरे से एक ताकतवर शख्सियत की बात हुई, मैंने कहा क्यों नहीं छोड़ देते सियासत में मुदाखलत, बहुत पुरानी बात है, मैं समझने के लिए। उन्होंने कहा देखो बेटा, मसला ये है कि जिस दिन मैं नवाज शरीफ साहब के पास गया और मैंने नवाज शरीफ साहब को कहा ना, नवाज शरीफ साहब मैं खान साहब से हम बड़े तंग हैं, पूरा प्लान है, पूरी पॉलिसी है, पूरी स्ट्रैटेजी है, ऐसे ऐसे करके खान जाएगा, मरियम बेटी वज़ीर आज़म। और नवाज शरीफ साहब ने कहा वो दरवाज़ा है, बाहर निकल जाओ, हमें हमारे मामलात हल करने दो। कहता फिर मैं मुंह की खा के अगर गया जरदारी साहब के पास और मैंने जरदारी साहब को कहा जरदारी साहब।
देखें, एक चीज़ तो माननी पड़ेगी, सना बुच्चा साहिबा हैं, सहाफ़ी हैं, उन्होंने एक बात कही, मैंने नहीं कह रहा, मैं नहीं कह रहा, सना बुच्चा साहिबा ने कहा कि एक चीज़ तो आउट ऑफ सिलेबस आ गई है, और वो ये है कि खान जेल से तंग नहीं आ रहा।
हाँ। हम्म।
This is something new for the establishment as well, या they were not ready for this.
हम्म।
देखिए, जेल जैसी भी वो मुश्किल तो है, और पर्सन लाइक इमरान खान, जाहिर बात है there was there was a reason कि वो बनी गाला रहते थे ना, कि बड़ा खुला डोला उन्होंने अपना पूरा।
हम्म।
तो I think jail तो मुश्किल है, लेकिन इमरान खान साहब को दो तीन चीज़ों की रियलाइजेशन है, और ये मैं भी समझता हूँ कि सोशल मीडिया अगर आज इमरान खान साहब डील करते हैं तो आपको लग रहा होगा कि सोशल मीडिया कल्ट है, इमरान खान के हक में है, बट I think सबसे बड़ी पावर जो इमरान खान साहब की है ना सोशल मीडिया, खान साहब को वहाँ से भी रेजिस्टेंस आएगी, क्योंकि पिछले दो साल के अंदर वो एकदम से वो हालात बदल गए, जज्बात बदल गए, सब कुछ बदल गया।
हम्म।
पीटीआई की जो मौजूदा लीडरशिप है ना, मैं आपको एक बात बड़े वसूख से बता रहा हूँ, आज इनके घरों के बाहर लाइनें लगी हुई हैं। जिस दिन इमरान खान बाहर आया, जमान पार्क या बनी गाला के बाहर यही लोग आपको लाइनों में नजर आएंगे।
हम्म। हम्म।
This is a reality. मैंने अपनी आंखों से इन्हें बाहर तंबुओं में बैठे हुए देखा है ना, इंतजार करते।
जी।
जो बंदे औखे सौखे एमएनए बन गए हैं, आप उनकी तकारीर खोलें, और जो नहीं बने ना उनकी तकारीर खोलें, जमीन आसमान का फर्क है।
हम्म।
खान साहब का एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया सिर्फ वो टो कर रहे हैं जो पार्लियामेंट से बाहर हैं, क्योंकि उन्हें अपनी अप, अपने जख्म भी हैं ना।
नहीं। हाँ।
अच्छा, दो काम करें ना, फवाद साहब भी और पार्टी की मौजूदा लीडरशिप भी।
जी। जी।
फवाद साहब ये काम करें कि वो अपनी तवानाइयाँ विद और विदाउट पार्टी, फवाद चौधरी तवाना आवाज़ है, मीडिया के स्वीट हार्ट है वो, वो खान साहब की रिहाई के लिए अपना काम करें और अपनी आवाज़ उठाएं।
हाँ। सही है। हम्म। हम्म।
और पार्टी लीडरशिप जो है ना, वो फवाद चौधरी से इनसिक्योर होने में कि हमारी दुकान बंद ना हो जाए, ये तो आके हमें रिप्लेस कर लेगा, इतनी मुश्किल हमने जगह बनाई, ये तो आते साथ हमारे सरों पे बैठ जाएगा, वो उसके बजाय ना ज़रा खान साहब की रिहाई पे तवज्जो दे लें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये दोनों साइड्स जो हैं वो अपने अपने हिस्से की शम्मा जलाएं। I guess Khan साहब बाहर आके, और मैं आपको एक और चीज़ ये बताऊं, अभी इमरान खान साहब मुख्तदरा के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। जिस दिन इमरान खान साहब बाहर आ गए ना, पहला रंदा जो है वो पार्टी के अंदर फिरेगा, ये हकीकत है।
हम्म।
और पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात उस दिन तक ख़त्म नहीं हो सकते जिस दिन तक खान साहब बाहर नहीं आते, और उस दिन से अगले दिन तक टिक नहीं सकते जब तक खान साहब बाहर नहीं आते। ये सबने सीधे हो जाना है। और बहुत से जिसे कहते हैं ना कि सफाई पार्टी के अंदर की, खान साहब के पास नाम है, उन्हें सारी चीज़ें पता है, but obviously he is not in the field अभी।
हम्म।
दूसरा एक और मसला यह है कि बहुत ज़्यादा एक ही, जिसे कहते हैं ना कि फैसला साज या टॉप पोजीशन पे एक ही हो तो अच्छा है।
किसी भी कंपनी के चार सीईओ अच्छे नहीं होते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जहाँ तक बात है, अगले दिन किसी ने मुझसे पूछा कि आप पीटीआई वालों के इंटरव्यूज़ करते हैं सिर्फ। मैंने कहा यार मैं तुम्हें हाथ जोड़ के कह रहा हूँ कि मुझे नून लीग वालों के इंटरव्यू ले दो। कि जंग में भी ना बात यह है कि कुछ तो आप असूल रख ही लेते, कुछ तो गैरत का मुजाहरा कर ही लेते, क्योंकि मसला यह है कि हमने अखलाकी इकदार का जनाजा उठा दिया।
हम्म,
मतलब अब पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स के ऊपर और पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ के ऊपर माहवारियाँ डिस्कस हो रही हों। खबर मानिका के बारे में मैं ये समझता हूँ मजबूरियाँ ज़रूर होंगी, लेकिन हमने तो यही सुना है कि जान का सदका माल और इज़्ज़त का सदका जान। इस तरह से अपनी इज़्ज़त को सरे बाजार नीलाम करना, अपने बच्चों की उनके वालदा ही है ना, जो भी हो जाए। तो इतना अरसा आपके साथ रही और उसके बाद एक मुलाजिम को आपने बीच में ले आए। और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये भी आखिरी बार था, क्योंकि इन्हें पता है कि अदालत में ये टिकनी नहीं है चीज़। This was the last try कि अब चलो गंद हम और रायता फैला देते हैं। लेकिन इससे हासिल क्या हुआ? मैं बार बार ये बात करता हूँ और मैं बार बार ये बात करता रहूँगा कि मुक्तदरा में बैठे हुए बंदों को ये सोचना पड़ेगा कि पिछले तीन साल से किए गए इकदामात का फ़ायदा किसे हुआ, नुकसान किसे हुआ। पंजाबी का एक मुहावरा है, पीटीआई की जो कंडीशन थी जिस टाइम पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, कुब्बे ने लत मारी ਉਹਦਾ कुब निकल गया। तकसीम घेरा तंग होता जा रहा है मुझे लग रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी।
हाँ।
और जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आमिर फारूक साहब हैं, वो अब चाहते ना चाहते हुए भी he has to take a stand because बाकी साथ एक तरफ हो गया ना, तो it's seven versus one now.
हाँ। हाँ।
तो नाउ अब यही एक हल होता है कि आप भी फिर साथ ही हो जाएं। ये अब देर होना है, क्योंकि जिस तरह से खुल के, मुझे दुख इस बात का नहीं होता कि पीटीआई के हक में दें फैसला या खिलाफ दें, वो एक अलग कहानी है।
ठीक है।
बट एक तो वो उन्होंने, उन्हें सलाम है उस बंदे को जिसने मशवरा दिया काजी साहब को कि ये सुप्रीम कोर्ट प्रोसीडिंग्स लाइव दिखाई जाएं। तो काजी साहब उसमें जो कुछ कर रहे हैं वो हम सब देख रहे हैं ना कि उसमें लाइक इलेक्शन कमीशन को या गवर्नमेंट को वकील की ज़रूरत नहीं होती, और अच्छे दलाइल के ऊपर वो विजिबली इरिटेटेड नज़र आते हैं, जो कि टेक्निकली दूसरे फरीक को होना चाहिए कि फंस गए।
सही सही।
तो एक मुझे इस पे दुख होता है पीटीआई के लिए नहीं, अगर यही कोई जज exactly out of the way जाके पीटीआई को रिलीफ दे रहा है तो वो भी गलत कर रहा है। मेरिट्स देखें ना। उस पर बोलता हूँ और इनकी जो कमाल की परफॉर्मेंस है, मैं हमेशा उस पर जब भी कोई ऐसी खबर आए ना कि किसी को जैसे मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने मसालची के लिए एक करोड़ों का बजट रखा, तो मैं अपने व्लॉग के शुरू में कहता हूँ कि खुशखबरी है आवाम के लिए, there is a good news. तो मैं इस तरह की अच्छी खबरें शेयर करता रहता हूँ कि ज़रदारी साहब बीस गाड़ियाँ और इस तरह के सारे मामलात, आपका पैसा सही तरीके से इस्तेमाल हो रहा है। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, इमरान खान के दौर में भी मुश्किलात थी और इस दौर में भी मुश्किलात हैं। मैंने मुझे ना तरस भी आता है मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा पर, उसकी मैं आपको वजह बताता हूँ। अब आप ऐसे इसकी मिसाल ले लें कि एक नौजवान है, उसने पसंद से शादी कर ली, अपनी पसंद की ले आया। अब कुछ औखा सौखा बुरा भी चल रहा है ना, वो बाहर किसी को घर में कह नहीं सकता वालदैन को क्या है मैं, उन्होंने कहना खुद ही किया ना, तो वो वैसे भी उसकी कुछ चीज़ें आपको बुरी चीज़ें भी बंदा साइकोलॉजिकल है। ज़बरदस्ती शादी करवाएं किसी की गन पॉइंट पे, फिर तो होगा सांस भी नहीं सही लेती। मसला यही ज़बरदस्ती की शादी है अवाम की हुकूमत के साथ, इनकी कोई बात हजम ही नहीं होगी अवाम को। ये काबिल रहम है इस वक्त। इंटरव्यू में मियाँ नवाज शरीफ साहब का पूछा गया कि कोई रैपिड फायर था, नवाज शरीफ के लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल, मैंने कहा मजलूम। ये इनसे ज्यादा मजलूम ही कोई नहीं है। ये काबिल रहम हालत है मरियम नवाज शरीफ साहिबा की भी, शहबाज शरीफ साहब की भी, जिस तरह की हुकूमत इन्हें दी गई है। और उसमें भी शहबाज शरीफ साहब के पास ज़्यादा से ज़्यादा क्या इख्तियार होगा? यही इख्तियार होगा कि वज़ीर आज़म हाउस में आज क्या पकाया जाए। आई डोंट थिंक कि अभी शहबाज शरीफ साहब ने एक खबर आई कि पांच वजारतें वो ख़त्म कर रहे हैं जो कौमी ख़जाने पे बोझ है, तो मैंने अपने ब्लॉग में कहा, मैंने कहा सबसे पहले वजारतें उज़्मा ख़त्म करें। नहीं, इमरान खान साहब डेमोक्रेसी इंडेक्स के मुताबिक, अगर मैं मैं नहीं अपनी ओपिनियन दे रहा, डेमोक्रेसी इंडेक्स के मुताबिक that was a hybrid regime, ठीक है। उसके बाद अभी वाली को वो अथॉरिटेरियन कहते हैं, कंप्लीटली अथॉरिटेरियन। इसमें देखें, ये मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ और तारीख में भी डिक्टेटरशिप जो है ना एलानिया, वो बहुत बेहतर है, क्योंकि then you have a margin to speak against dictatorship. अभी किस चीज़ के खिलाफ बोले हम? आप तो कहेंगे जमहूरियत है।